Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो लास्ट वीडियो हमने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया था, जिसमें हमने सभी मेले पढ़ लिए थे। आज हम करेंगे चैप्टर टेन में ही, जो कि आपका लास्ट चैप्टर है, प्रमुख लोक देवता एवं संत। तो चलिए आगे बढ़ने से पहले लास्ट वीडियो में से ही इसी चैप्टर में से एक क्वेश्चन का आंसर देना है आपको। और क्वेश्चन क्या है, वैणेश्वर मेला किन नदियों के संगम स्थल पर लगता है? ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, वैणेश्वर मेला किन नदियों के संगम स्थल पर लगता है? तो चलिए कमेंट बॉक्स में आंसर देना है आपको। प्रमुख लोक देवता एवं संत, समाज सुधार कार्य, मानव सेवा, वन संरक्षक, पशुधन की रक्षा, गुरु भक्ति, वचन पालन जैसे मूल्यों के लिए जीवन देने वाले अनेक महापुरुष राजस्थान में लोक देवता एवं संत के रूप में पूजनीय हैं। सामाजिक और धार्मिक कारणों से राजस्थान में लोक देवताओं का उदय हुआ। ये लोक देवता सांप्रदायिक सद्भाव के प्रणेता थे। तो हिंदू मुस्लिम सभी के लिए ये लोक देवता जो हैं जाने जाते हैं। सबसे पहले हैं गोगा जी। राजस्थान के पंच पीरों में प्रमुख हैं रामदेव जी, पाबू जी, मेहा जी, हड़बू जी और गोगा जी। तो इन पांचों के नाम जो है वो आपको याद रहने चाहिए, रामदेव जी, पाबू जी, मेहा जी, हड़बू जी और गोगा जी। तो गोगा जी चौहान शासक और गोरखनाथ से प्रभावित थे। भाद्रपद कृष्ण नवमी को गोगा नवमी के रूप में मनाया जाता है। इस दिन गोगा जी की पूजा अर्चना की जाती है। गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ में महीने भर तक चलने वाला मेला लगता है। तो क्या याद रखना है आपको? एक तो आपको याद रखना है पंच पीरों के नाम, दूसरा याद रखना है कि गोगा जी चौहान शासक और गोरखनाथ इनसे प्रभावित थे और भाद्रपद कृष्ण नवमी को गोगा नवमी मनाई जाती है। गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ में मेला इनका भरता है। ठीक है, नेक्स्ट है लोक देवता तेजाजी। तेजाजी ने गोधन की रक्षा के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दी थी। भाद्रपद शुक्ल दशमी को पर्वतसर में तेजाजी की स्मृति में विशाल पशु मेला आयोजित होता है। तेजाजी की गाथा और गीत बहुत प्रसिद्ध है। तो तेजाजी का मेला जो है वो कब लगता है? भाद्रपद शुक्ल दशमी को पर्वतसर में, नागौर में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए पाबूजी। पाबूजी जिन्हें ऊंटों के देवता के रूप में माना जाता है।
पाबूजी राठौड़, राठौड़ हैं ये, इनको ऊंटों के देवता के रूप में पूजा जाता है। पाबू मंड उनका प्रमुख स्थान है। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको कहीं नहीं मिलेगी। पाबू मंड जो है इनका स्थान है मुख्य। फण चित्रण में पाबूजी का जीवन चरित्र दिखाया जाता है। नेक्स्ट देखिए रामदेव जी। रामदेव जी लोक देवताओं में सबसे प्रमुख और अवतारी पुरुष थे। वे सांप्रदायिक सौहार्द के प्रेरक थे। मुस्लिम समाज भी इनको राम सा पीर के रूप में मानते हैं। रामदेवरा भाद्रपद माह में विशाल मेला आयोजित होता है। तो ये तो आपको याद ही रखने होंगे कि इन लोक देवताओं के जो मेले हैं वो कब लगते हैं, ठीक है। तो अधिकतर भादों में ही लगते हैं। देखिए हमने सबसे पहले गोगा जी को देखा तो इनका भाद्रपद कृष्ण नवमी को मेला भरता है। तेजा जी का भाद्र शुक्ल दशमी को। उसके बाद देखिए रामदेव जी का मेला, इनका भी भादों में ही लगता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद रख पाएंगे। इन सब सबके अतिरिक्त मल्लीनाथ, देवनारायण, हरबू जी आदि भी राजस्थान के प्रमुख लोक देवता माने जाते हैं। नेक्स्ट है मीराबाई। मीराबाई का जन्म मेड़तिया राठौर वंश में कुड़की ग्राम मेड़ता में हुआ था। तो इंपॉर्टेंट लाइन है, इनका जन्म जो है वह कहाँ हुआ था? मेड़ता में हुआ था, कुड़की गांव में। भक्तिमती मीराबाई का विवाह मेवाड़ के सिसोदिया वंश के महाराणा कुमार भोजराज के साथ हुआ था। बचपन से ही कृष्ण भक्ति में मीरा का मन रम गया। मीराबाई के विवाह के कुछ समय बाद उन्हें वैधव्य का दुख झेलना पड़ा, यानी कि जो भोजराज थे उनकी मृत्यु हो गई थी। वे संसार से वे संसार से विरक्त हो गई और अपना पूरा ध्यान कृष्ण भक्ति पर केंद्रित कर लिया। सरल और सहज भक्ति मीरा की विशेषता रही, जो उनके पदों में भी झलकती है, ठीक है। तो मीराबाई के बारे में बस एक या दो लाइनें ही थी। नेक्स्ट देखिए दादू दयाल। दादू दयाल के जन्म स्थान को लेकर विद्वानों में एक राय नहीं है, ठीक है। तो जन्म को लेकर तो एक राय नहीं है। पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में फतेहपुर सीकरी में इन्होंने अकबर से भेंट की थी, ये इंपॉर्टेंट लाइन है। फिर राजस्थान में आकर भक्ति का प्रसार किया। 1603 में आमेर के पास नारायणा गांव में इन्होंने देह त्याग किया था। तो जन्म के बारे में एक मत नहीं है, तो ये क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में जन्म के बारे में हालांकि नहीं पूछा जाएगा, लेकिन मृत्यु के बारे में पूछा जा सकता है कि इनकी मृत्यु आमेर के पास नारायण गांव में हुई थी। नेक्स्ट है जाम्भोजी। जाम्भोजी महाराज विश्नोई संप्रदाय के समर्थक थे। तो विश्नोई संप्रदाय के समर्थक कौन थे? जाम्भोजी। देखिए चैप्टर जो है छोटी क्लास का है तो थोड़े थोड़े फैक्ट ही दिए गए हैं, यही चीज डिटेल में हम लोग बड़ी क्लासेस में पढ़ेंगे। जाम्भोजी का जन्म 1508 की भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को पीपासर पीपासर नागौर में हुआ था। जाम्भोजी के उपदेशों पर चलते हुए विश्नोई समाज निरंतर पर्यावरण की रक्षा और जीव हत्या के विरोध में प्रयासरत, जो अनुकरणीय है। ठीक है, तो पर्यावरण की रक्षा के लिए जाने जाते हैं जाम्भोजी, ये भी आपको याद रखना है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट संत हैं जसनाथ जी। संत जसनाथ जी का जन्म कतरियासर बीकानेर में हुआ। इन्होंने गोरखनाथ से प्रभावित होकर तपस्या की और चमत्कारी योगी हो गए। अब हमने लोक देवता पढ़े थे तो वहां पर गोगा जी गोरखनाथ से प्रभावित हुए थे, वहीं संत जसनाथ जी ये भी गोरखनाथ जी से प्रभावित हुए थे। श्रद्धानाथ जी, राजस्थान के शेखावटी क्षेत्र में संत श्रद्धानाथ जी ने स्वयं शिक्षित ना होते हुए, यानी श्रद्धानाथ जी जो हैं वो खुद अशिक्षित थे, फिर भी इन्होंने जनधन में शिक्षा की अलग जगाई। इन्होंने अपरिग्रह, समता और चरित्र निर्माण की शिक्षा प्रदान की। सीकर जिले के लक्ष्मणगढ़ में इन्होंने अपना शरीर त्यागा व तपस्या के प्रतीक एक आश्रम का निर्माण करवाया जो सभी वर्गों के लिए पवित्र स्थल है। इनकी मान्यता है कि स्वच्छता में ही ईश्वर का निवास होता है, अतः यह आश्रम का आदर्श वाक्य बन गया। ठीक है, तो श्रद्धानाथ जी जिन्होंने शेखावटी क्षेत्र में शिक्षा की अलख जगाई थी और खुद ये क्या थे, अशिक्षित थे। चलिए संत के बाद हम देखते हैं हस्तकला। सबसे पहले है काष्ठ कला यानी कि लकड़ी की कला। काष्ठ कला राजस्थान की एक प्रसिद्ध हस्तकला है। इस कला में लकड़ी से विविध प्रकार की कलात्मक वस्तुएं बनाई जाती हैं। इस कला का प्रधान केंद्र बस्सी चित्तौड़गढ़ है। लकड़ी के बेवाड़, कावड़ तथा रंगाई छपाई के ठप्पे यहाँ तैयार किए जाते हैं। लकड़ी से निर्मित खिलौने, कठपुतली निर्माण के लिए उदयपुर जो है प्रसिद्ध है। जेठाना डूंगरपुर लकड़ी की मूर्तियों के लिए, शेखावटी व बीकानेर फर्नीचर के लिए जाना जाता है। ठीक है, तो काष्ठ कला के लिए प्रसिद्ध है बस्सी चित्तौड़गढ़, इसे आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। अगली कला है मूर्ति कला। राजस्थान अपने संगमरमर के लिए प्रसिद्ध रहा है। विभिन्न स्थानों पर अलग-अलग प्रकार के पत्थर पाए जाते हैं। इसी कारण यहाँ पर मूर्तियां और पत्थर पर बारीक नक्काशी का काम किया जाता है। टेराकोटा, टेराकोटा यानी कि मिट्टी से मूर्ति बनाना तथा विभिन्न सजावटी और उपयोगी वस्तुएं तैयार कर पकाना टेराकोट के नाम से जाना जाता है। तो डेफिनेशन पूछी जाती है कि टेराकोटा से क्या अभिप्राय है, तो मिट्टी से जो मूर्ति खिलौने बनते हैं उन्हीं को कहते हैं टेराकोटा। नाथ द्वारा के समीप मोलेला गांव जो है वो इस काम के लिए प्रसिद्ध है। अलवर और बाड़मेर में टेराकोटा की वस्तुएं निर्मित की जाती हैं। अब आपको याद क्या करना है इसमें, इसमें याद रखना है टेराकोटा का अर्थ है मिट्टी से मूर्ति बनाना और नाथ द्वारा के समीप जो मोलेला गांव है इस काम के लिए सिद्धस्थ है।
नेक्स्ट है ब्लू पॉटरी। चीनी मिट्टी के सफेद बर्तन पर किए गए नीले रंग के अंकन को कहते हैं ब्लू पॉटरी। इसके अतिरिक्त ब्लैक पॉटरी, सुनहरी पॉटरी आदि भी प्रसिद्ध है, लेकिन ये ब्लू पॉटरी जो है यह सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है। ठीक है, ब्लू पॉटरी जो है वो सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है। इसके द्वारा डिजाइनर कप, प्लेट, अन्य बर्तन, खिलौने व सजावटी सामान जैसे फूलदान आदि भी बनाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए लाख का काम। लाख के काम में चपड़ी को पिघलाकर उसके उसमें चाक, मिट्टी, बिरोजा आदि मिलाकर गूंद लेते हैं। उसी से विभिन्न प्रकार की चीजें बनाई जाती हैं। सजावट के लिए कांच और मोती भी लगाए जाते हैं। जयपुर, जोधपुर लाख के काम के लिए प्रसिद्ध है। अगला है आभूषण। जड़ाऊ गहनों के लिए जयपुर, जोधपुर, बीकानेर जो है वह प्रसिद्ध है। मूल्यवान पत्थरों को तराशने का काम जयपुर में होता है। कांच पर बारीक सोने की नक्काशी का काम ये क्या कहलाती है? थेवा कला कहलाती है। तो देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट लाइन आ गई है, कांच पर जो बारीक नक्काशी की जाती है उसे थेवा कला कहते हैं और इसके लिए प्रसिद्ध है प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ की जनजातियों में पीतल और चांदी के आभूषण भी विख्यात हैं। तो आभूषण में जो थेवा कला है, कांच पर बारीक सोने की नक्काशी का काम, यह प्रतापगढ़ की प्रसिद्ध है। कपड़े पर छपाई। राजस्थान में किस्म किस्म की छपाई का काम होता है। बगरू, सांगानेर, अकोला, बाड़मेर, काला डेरा, पाली और बस्सी कपड़े पर छपाई के लिए प्रसिद्ध है। गोबर, तिल्ली का तेल, बकरी की मेंगनी और सोडे के मिश्रण से यह गोल बनाया जाता है। इसमें कपड़े की पूरी रात भिगोने के बाद सुखाया जाता है। सूखने के बाद उसे फिर से हरड़ के घोल में डुबोया जाता है। फिर लकड़ी के छापों, ब्लॉक से उन पर छपाई की जाती है। छपाई के लिए पहले सीमित और प्राकृतिक रंगों का उपयोग होता है, अब सिंथेटिक रंग का भी उपयोग होता है। तो ये जो प्रक्रिया है ये नहीं पूछी जाएगी एग्जाम में। एग्जाम में केवल यही पूछा जाएगा कि जो छपाई के लिए बगरू, सांगानेर, ठीक है, अकोला, बाड़मेर, काला डेरा, पाली और बस्सी ये प्रसिद्ध हैं। कशीदाकारी और गोटाकारी। राजस्थान के अनेक स्थानों पर कपड़ों पर कसीदाकारी की जाती है। कसीदों में मुख्यतः पशुओं के चित्र उकेरे जाते हैं। तो आप लोगों ने बेडशीट वगैरह देखी होगी तो उसमें कसीदाकारी आपको देखने को मिलती है। कई जगहों पर कपड़ों को तरह तरह से काटकर कपड़ों पर सिल दिया जाता है, जिसे पेच वर्क कहा कहा जाता है। ठीक है, गोटे, किनारी, आरी, तारी का काम भी राजस्थान की विशेषता है। तो देखिए जो पेच वर्क है वो क्या होता है कि कपड़ों को की तरह तरह से कपड़ों को तरह तरह से काट देते हैं और एक जो पूरी पूरा कपड़ा होता है उसमें जगह जगह उसे लगा दिया जाता है और सिल दिया जाता है। ठीक है, उसे कहते हैं पेच वर्क।
इस प्रकार हमने जाना कि देश की राष्ट्रीय संस्कृति का अंग होते हुए भी राजस्थान की संस्कृति की अपनी कुछ विशेषताएं हैं। यहाँ के पारंपरिक पर्व, त्योहार, मेले, रीति रिवाज आदि आकर्षक एवं मनमोहक है, इसीलिए राजस्थान को कहते हैं रंगीला राजस्थान। तो अब आपको पता लगा कि इसे रंगीला राजस्थान क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ विभिन्न प्रकार के परिधान मिलेंगे, खान पान मिलेगा, रीति रिवाज मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा मेले त्योहार जो हैं वो हर क्षेत्र के भी अलग मिलेंगे। चलिए ये चैप्टर होता है आपका पूरा, शब्दावली पढ़ लेते हैं। क्षेत्र का अर्थ है अंचल, लोक देवता यानी क्षेत्र विशेष में पूजे जाने वाले देवता। नक्काशी का अर्थ है पत्थर, धातु, लकड़ी आदि पर खोदकर किया जाने वाला कलात्मक कार्य। अब देखिए अभ्यास प्रश्न, चूहों के कारण किस मंदिर को जाना जाता है? तो फटाफट से इसका आंसर दीजिए। आंसर क्या है यहाँ पर? बिल्कुल आंसर है करणी माता का मंदिर। ऊंटों के देवता के रूप में किसे पूजा जाता है? अभी ही हमने पढ़ा था, बाबूजी को। चीनी मिट्टी के सफेद बर्तन पर डैश रंग के अंकन से ब्लू पॉटरी का निर्माण होता है। तो ब्लू पॉटरी है तो ब्लू रंग का ही इस्तेमाल होगा, नीला रंग। तेजाजी ने डैश के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दी थी। तो किसके लिए लगा दी थी अपने प्राणों की बाजी? तो याद आया होगा आपको, गायों को बचाने के लिए उन्होंने प्राणों की बाजी लगा दी थी। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, गणगौर के अवसर पर किसकी पूजा की जाती है? तो गण और गौर, गण यानी शिव और गौर यानी पार्वती, तो शिव और पार्वती की पूजा की जाती है। पश्चिमी राजस्थान की कितनी बोलियां हैं? तो ये हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था, पूर्वी राजस्थान की कितनी बोलियां हैं और पश्चिमी राजस्थान की कितनी बोलियां हैं, इनको डिटेल में आपको चैप्टर में ही पढ़ना है, ठीक है। तो इसको आप पढ़िएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ। क्लास सेवन्थ स्टार्ट करेंगे हम जल्दी से, कल ही स्टार्ट करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.